Hello friends, welcome to my YouTube channel और आप देख रहे हैं pushp k process और मैं हूं पुष्प। दोस्तों आज हम बात करेंगे करंट अफेयर्स की। दोस्तों ये करंट अफेयर्स काफ़ी मायने रखते हैं एग्जाम में, इससे पाँच से दस नंबर आ ही जाते हैं हर एग्जाम में, चाहे वो बैंकिंग हो, रेलवे हो, चाहे रेलवे में group D A L P technician हो। तो आप इस करंट अफेयर को जरूर याद कर ले। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। दोस्तों
चोपड़ा को हाल ही में मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड दिया गया है। प्रियंका चोपड़ा को हाल ही में मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड सामाजिक कार्यों के लिए मुद्दों पर दिया गया है। उनकी सपोर्ट की वजह से ये अवार्ड उन्हें दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन है, मदर टेरेसा अवार्ड किसकी ओर से दिया जाता है? दोस्तों इसका आंसर है हार्मनी फाउंडेशन की ओर से। तो दोस्तों ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है कि मदर टेरेसा अवार्ड किसकी ओर से दिया जाता था? हार्मनी फाउंडेशन की ओर से। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, 2017 का व्यास सम्मान पुरस्कार किसे दिया गया है? तो व्यास सम्मान पुरस्कार ममता कालिया को दिया गया है, ममता कालिया को, जो कि के के बिरला फाउंडेशन की ओर से दिया जाता है, के के बिरला की ओर से। दोस्तों ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि व्यास सम्मान हर एक एग्जाम में पूछा ही जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूनिसेफ का गुड will ambassador किसे बनाया गया है? दोस्तों इसका आंसर है प्रियंका चोपड़ा। यूनिसेफ का गुड will ambassador Priyanka Chopra है। उपन्यास दुखम सुखम के लेखक कौन है? दोस्तों इसका आंसर है ममता कालिया, जिन्हें हाल ही में व्यास सम्मान अवार्ड दिया गया है ममता कालिया को। दुखम सुखम का जो प्रकाशन हुआ था वो हुआ था 2009 में, और दुखम सुखम के लिए ही इन्हें व्यास सम्मान पुरस्कार दिया गया है 2017 में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, याहू इंडिया के पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर से सम्मानित कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर है अमित शाह, यानी कि बीजेपी के अध्यक्ष है अमित शाह। इन्हें याहू इंडिया के पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर से नवाजा गया है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, people choice of India, people choice online survey में सबसे ज़्यादा वोट किसे मिले हैं? तो पीएम नरेंद्र मोदी को मिले हैं, 43% के साथ ये एक नंबर पर हैं। सर्वाधिक खोजी जाने वाली महिला सेलिब्रिटी कौन है? तो सर्वाधिक खोजी जाने वाली महिला सेलिब्रिटी कौन है दोस्तों? सनी लियोनी। दोस्तों आप तो इन्हें जानते ही होंगे, तो ये सर्वाधिक खोजी जाने वाली महिला सेलिब्रिटी है सनी लियोनी, सनी लियोन कहते हैं हम इसे।
एचडीएफसी के प्रबंध निदेशक एमडी का नाम क्या है? तो इनके एमडी का नाम है आदित्य पुरी, जो एचडीएफसी के प्रबंध निर्देशक हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल पीस अवार्ड किन्हें मिला है? तो हाल ही में ग्लोबल पीस अवार्ड मिला है स्वामी चिदानंद सरस्वती को। ये ऋषिकेश में इनके कुछ कार्यों के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया था, ग्लोबल पीस अवार्ड, जो शांति को दर्शाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत ने सौर पर, सौर पार्क परियोजना के लिए हस्ताक्षर किए हैं। तो ये सौर पार्क परियोजना के लिए हस्ताक्षर विश्व बैंक के साथ भारत ने किया है, जो कि पूरे टू मिलियन अमेरिकी डॉलर है। तो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत भारती पुरस्कार किसे दिया गया? तो भारत भारती पुरस्कार जो है वो डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित को दिया गया है, जो कि उत्तर प्रदेश की ओर से दिया जाता है भारत भारती पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है, 35 वर्षों से लगी सिनेमा पर रोक किस देश ने हटाई है? दोस्तों इसका आंसर है सऊदी अरब। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र लॉन्च कब हुआ है? तो ये लॉन्च हुआ था 22 नवंबर 2017 में, जो कि सीसीईए के द्वारा दिया गया है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सुखोई लड़ाकू विमान से ब्रह्मोस ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण कब किया गया? दोस्तों इसका आंसर है 22 नवंबर 2017 को, जो कि सुखोई थर्टी एम के आई से गिराया गया था।